namaskar dosto दोस्तों आज की यह जो वीडियो आप देख रहे हैं यह एक सीरीज की वीडियो है। यानी दोस्तों हम जो है आज से एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं और इस सीरीज का नाम है दुर्गा मूर्ति मेकिंग 2024। तो दोस्तों 2024 में हम जो है एक माँ दुर्गा की छोटी सी मूर्ति बना करके उसका जो है step by step full process दिखाएंगे और इस सीरीज की स्टेप बाय स्टेप सभी वीडियो आप लोगों के बीच में पेश करेंगे। तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि इसी तरह से हमारी सभी आने वाली वीडियो को आप वॉच करते रहिएगा। दोस्तों ये हमारी वीडियो का part 1 है और इसमें हम आपको मूर्ति का बेस यानी structure का जो नीचे का बेस होता है उसे तैयार करके दिखाएंगे। आने वाले वीडियो में structure बना के दिखाएंगे, फिर मूर्ति बांध के दिखाएंगे। ऐसे स्टेप बाय स्टेप आपको नित निरंतर वीडियो मिलती रहेंगी और उसमें जो है हम आने वाले टाइम में मूर्ति के कलर करने का पूरा प्रोसेस भी कवर करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों देरी किस बात की, चलते हैं वीडियो में, वीडियो स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे हम आपको मूर्ति का बेस बना के दिखाने वाले हैं। तो दोस्तों यह जो मूर्ति हमारी होगी इस मूर्ति की साइज लगभग तीन से साढ़े तीन फीट की होने वाली है। दोस्तों यह छोटी मूर्ति होगी और इस मूर्ति में बैकग्राउंड नहीं रहेगा और इसमें जो है भैंसा, राक्षस और उसके साथ में शेर और माँ दुर्गा, मतलब यही इतना हमको जो है इस सीरीज में कवर करना है और यही आप लोगों को हम बना के दिखाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हम फंटी लगा रहे हैं, सबसे नीचे ये लंबी फंटी है और इसकी साइज़ क्या है हम आपको वीडियो के लास्ट तक साइज़ भी बताएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे हमने पांच पटरी का प्रयोग किया है, जिसमें जो है तीन पटरी बड़ी हैं और दो पटरी छोटी हैं। दोस्तों अगर आप देख सकते हैं यहाँ पे हम जो है दो पटरी का इस्तेमाल कर रहे हैं और अगर ये हमारा structure अगर बड़ा होता तो यहाँ पे हम दो की जगह तीन पटरी का इस्तेमाल करते। दोस्तों बड़ी मूर्ति में हम सदैव तीन पटरी का और उससे भी अगर बड़ी होती है यानी चार फीट अगर लंबा होगा हमारा structure तो उसमें हम चार पटरी का नीचे इस्तेमाल करते हैं। फिलहाल ये हमारा structure छोटा है इसलिए यहाँ पे हम दो पटरी का इस्तेमाल कर रहे हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सबसे पहले मैंने आगे वाली जो पटरी थी उसको लगा लिया है और उसके बाद में पीछे की जो पटरी है उसको लगा के कील की मदद से रोक रहे हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए हमारी जो पटरी थी वो लगभग पीछे वाली लग चुकी है और अब इसके बाद में एक एक कील लगा के आगे वाली पटरी भी इसी स्थान पर पक्का करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जो कील थी वो फाइनली लग चुकी है और कील लगने के बाद में अब इसमें सब जगह जो है हम डबल डबल कील लगाएंगे। दोस्तों डबल कील लगाने से क्या होता है, हमारा जो structure होता है वह पूरी तरह से पक्का यानी मजबूत हो जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हमने इसको इसमें जाम कर दिया है और जाम करने के बाद में अब हम इसमें छेद करके दिखाएंगे, यानी ड्रिल मशीन से इसमें हम छेद करेंगे। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं इसके लंबाई की यानी साइज़ की। तो दोस्तों आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि यहाँ पे जो ये पटरी लंबी वाली लगी है इसकी लंबाई जो है 24 इंच की है और जो पीछे वाली पटरी लगी है, जो यानी जो सबसे नीचे लगी है पटरी, इसकी लंबाई 15 इंच की है। यानी हमारा जो structure तैयार हुआ है ये 15 बाई 24 का तैयार हुआ है। और अब इसके बाद देखिए यहाँ पे जो है ड्रिल मशीन की मदद से हम इसमें छेद कर रहे हैं। दोस्तों मूर्ति भले ही हमारी छोटी है, लेकिन इसमें जो भी हम छेद कर रहे हैं वह सेम बड़ी मूर्ति के हिसाब से ही कर रहे हैं। यानी जैसे हम बड़ी मूर्ति बनाते हैं तो छेद करते हैं, सेम उसी प्रोसेस में उसी कंडीशन में हम इसको तैयार कर रहे हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे इसमें हमने छेद भी कर दिया है। और अब इसके बाद में आने वाली वीडियो में हम इसी बेस के ऊपर structure बना के दिखाएंगे और फिर उसके बाद में पूरा उसे मूर्ति बांध के दिखाएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इसी तरह से हमारी इस सीरीज की सभी वीडियो को आप वॉच करते रहिएगा और जब आप एक एक कर सभी वीडियो को देखेंगे तो आपके समझ में आ जाएगा कि हम घर बैठे एक छोटी सी मूर्ति अपने लिए कैसे बना सकते हैं। दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही और अब हम आपको मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। आप देख सकते हैं हमारा structure पूरी तरह से तैयार हो चुका है, यानी बेस तैयार हो चुका है। तो दोस्तों अब आज की वीडियो में बस इतना ही। अब आपको मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय माता दी। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपना और अपनों का ख्याल रखिए। जय माता दी।